तो सबसे पहले मेरे YouTube channel पर आने वाले सभी सगाजनों को मेरा सेवा जोहार, जय सेवा, जय गोंडवाना, जय बड़ादेव। तो जैसा कि हम लोग पिछले के Birsa munda जी के बारे में अध्ययन कर रहे थे और हमने उनके बारे में, उनका जन्म के बारे में जाना, जन्म कहाँ हुआ था, कब हुआ था। फिर उसके बाद हम लोगों ने जाना कि उनका व्यक्तित्व कैसा है Birsa munda जी का। फिर उसके बाद हमने देखा कि कि मिशनरियों ने किस प्रकार से एक कूटनीति की चाल चली और अंग्रेज़ों ने। और आज हम मिशनरियों का प्रवेश के बारे में जानकारी देखेंगे कि क्या क्या वो वो प्रवेश कैसे किया और भी चीज़ें हम आज की इस वीडियो में कवर करेंगे। तो इसमें देखो क्या लिखा हुआ है कि अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्र युद्ध के बाद यूरोप से रोमन कैथोलिक मिशन और जर्मन लुथे लुथेरियन चर्च के मिशनरी का एक छोटा दल नागपुर आया। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि जब अठारह सौ सत्तावन का जो स्वतंत्रता युद्ध हुआ था उसके बाद यूरोप से है ना रोमन कैथोलिक और जो जर्मन लुथेरियन थे का एक छोटा दल नागपुर, जो कि झारखंड का जो क्षेत्र है, नागपुर के एरिया में आया। फिर क्या हुआ, उन्होंने भूखों को खाना खिलाया, विद्यालय चलाना, चिकित्सा के लिए दवा खाना, ऐसे सामाजिक कार्य प्रारंभ किए। सेवा की आड़ में ईसाई धर्म का प्रसार उनका मुख्य उद्देश्य था। यह है मेन बात जो कि आपको समझनी है। उनका जो मुख्य उद्देश्य था वह यह था कि वह अपने धर्म का, ईसाई धर्म का ज़्यादा से ज़्यादा प्रचार प्रसार कर सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मदद करें, उसकी सेवा करें, जिससे कि वो लोग हमारे धर्म में आएँ, अपना धर्म परिवर्तन करें। तो ज़्यादा से ज़्यादा वो अपने धर्म को फैलाना चाहते थे, मेन बात यही है। फिर क्या था कि धीरे धीरे वनवासी विवश होकर ईसाई बनने लगे। स्कूल में पढ़ने के लिए ईसाई नाम और घर लौटने के बाद वास्तविक नाम, यह सिलसिला भी चला। हाँ, तो ऐसा मैंने पहले भी बताया था कि जो मिशनरी लोग थे वो शिक्षा तभी देते थे किसी व्यक्ति को, मतलब दूसरे वर्ग के जो लोग थे, जब वह धर्म परिवर्तन करते थे। जैसे कि जो Birsa munda जी थे तो उन्हें स्कूल में एडमिशन नहीं मिल रहा था, फिर उन्होंने धर्म परिवर्तन किया था और वह मिशनरियों का जो धर्म उन्हें उन्होंने स्वीकार करके फिर उन्होंने पढ़ाई की थी और उसके बाद किस तरह से उन्होंने छोड़ दिया था ये भी मैंने वीडियो में बताया था। तो इस तरह के सिलसिला के नाम चलते रहे। जब वह स्कूल में पढ़ने लगते थे फिर उनको एक नाम भी दिया जाता था। ये सब बातें दी हुई हैं। वनवासियों को आश्वासन दिया गया कि यदि वे ईसाई मत अपनाएंगे तो उनकी ज़मीन व अन्य अधिकार वापस दिए जाएंगे। तो मतलब कि उन्हें एक ये चेतावनी सी दे रहे थे कि जब तक तुम हमारी बात नहीं मानोगे तब तक हम तुम्हारी ज़मीन और जंगल और ये सब चीज़ें नहीं देंगे। फिर उसके बाद क्या हुआ कि मिशनरियों से आश्वासन मिलने के बाद मुंडा समाज के मुखिया ईसाइयत अपनाने हेतु सभाएं करने लगे व अपने अधिकारों को वापस लेने के लिए आंदोलन करने लगे। तो यहाँ पर क्या एक विद्रोह सा छिड़ गया था, जब उन्हें अपने अधिकार चाहिए थे जो मुंडा समाज था उनको, तो उन्होंने क्या किया कि सभाएं करना शुरू कर दिया। ठीक है, वास्तव में अंग्रेज शासक वनवासियों को उनके अधिकार या ज़मीन लौटाना नहीं चाहते थे। फिर उसके बाद क्या है, धोखेबाज ईसाई मिशनरी व धूर्त अंग्रेजी शासक। इसके बारे में भी अपन थोड़ा सा पढ़ लेते हैं कि मुंडाओं के साथ यह बहुत बड़ा धोखा था। भोले वाले वनवासी अब मिशनरियों से इसका सीधा जवाब मांगने लगे। जिस गांव के मुंडा ईसाई बन जाते तो मिशन उस गांव के सरना यानी कि प्रार्थना स्थल की मांग करने लगता। फिर क्या है कि मिशन के स्कूल में छात्रों को वनवासी परंपरा को विकृत व असमय बताकर उनके प्रति घृणा उत्पन्न की जाती है। यहाँ पर ये बात समझने वाली है कि जो मिशनरी स्कूल से जो वनवासी जो बच्चे लोग पढ़ पढ़ने जाते थे तो उनको अपने जो परंपरा अपनी संस्कृति है उनके बारे में क्या ये लोग उल्टा सीधा बताते थे कि तुम्हारा धर्म ऐसा है, गलत है या फिर जो भी है, है ना, ये सब बताते थे, उसे उसमें गलतियाँ बताते थे। और वह अपनी संस्कृति के प्रति मतलब कि जो उनकी वनवासी के जो संस्कृति थी उन्हें घृणा कराते थे। अपने परंपरागत अधिकार लौटाने के लिए मुंडा सरदारों ने संगठित होकर अंग्रेजी शासकों के विरुद्ध संघर्ष किया। कुटिल अंग्रेज सरकार मुंडा को झूठे मुकदमे में फंसाकर कड़ी सजाएं देने लगी। देखिए क्या चल रहा है। अंग्रेज जो मुंडा सरकार थी सॉरी जो अंग्रेज़ सरकार थी वह मुंडा को झूठे केस में फंसाकर गिरफ्तार करने लगी थी और फांसी की सज़ा देने लगी। यह दमन चक्र पूरी गति से चलने लगा। इन सभी घटनाओं ने बिरसा के अंत प्रकरण को झकझोर कर रखा दिया, झकझोर कर रख दिया। तो यह सब बातें आपको आज की वीडियो में देखने को मिली कि मिशनरी और अंग्रेज़ों ने किस तरह से धोखेबाजी की और किस तरह चालक चालाकी से जो मुंडा समाज के लोग थे उनके जन्म सॉरी ज़मीन हड़पने के लिए क्या क्या उन्होंने कूटनीति की चाल चली। तो मिलते हैं अपन अगले वीडियो में, तब तक के लिए सेवा जोहार। आगे की वीडियो में हम देखेंगे और बहुत सी चीज़ें हमें देखने के लिए मिलेगी। मैं तो कुछ ना कुछ डालता ही रहता हूँ जिससे कि मेरा भी नॉलेज बढ़े और आपका भी। तो मिलते हैं अपन अगले वीडियो में, तब तक के लिए सेवा जोहार। अगर कुछ गलती हुई हो तो मुझे माफ़ करना, और यह किसी भी वर्ग के समाज को आहत पहुंचाने के लिए नहीं बनाई गई है ये वीडियो। अगर किसी को बुरा लगा हो तो बताना, कुछ गलती हो तो बताना, मैं वीडियो को हटा दूंगा। सेवा जोहार।